Hello student, this is Deepika Srivastava. तो आज जो टॉपिक हम लोग शुरू करने जा रहे हैं that is principle of cancer. और ये जो टॉपिक है ये हमारा यूनिट फोर से है, जिसके अंदर हमारा आता है classification of cancer, aetiology of cancer and pathogenesis of cancer. तो ये सारे, ये तीनों टॉपिक हम कवर करेंगे आज के लेक्चर में। तो चलिए देखते हैं क्या होता है cancer. Cancer is a disease in which abnormal cells divide uncontrollably and destroy body tissue. Cancer एक ऐसा डिजीज़ होता है जिसमें हमारी जो एबनॉर्मल सेल होती है वो क्या होती है, अनकंट्रोल तरीके से डिवाइड होना शुरू हो जाती है और बॉडी टिश्यू को डिस्टर्ब कर देती है, ख़राब कर देती है। यहाँ पे क्या है, कैंसर कौन सी डिजीज़ है, ऐसी डिजीज़ है जिसमें जो हमारी सेल होती है, जो एबनॉर्मल सेल होती है, वो सेल जो ख़राब होती है वही सेल क्या होती है, बहुत ज़्यादा डिवाइड करने लगती है और डिवाइड होने के बाद वो हमारे बॉडी टिश्यूज़ को ख़राब करना शुरू कर देती है। तो ऐसी डिजीज़ को हम क्या कहते हैं, कैंसर कहते हैं। क्लासिफिकेशन देख लेते हैं। तो क्लासिफिकेशन करते हैं हम कैंसर का by tissue type. Tissue type के अकॉर्डिंगली क्या क्लासिफिकेशन है हम देखते हैं। सबसे पहला है कार्सिनोमा, दूसरा है सार्कोमा और तीसरा है हमारा लिम्फोमा। कार्सिनोमा जो क्लासिफिकेशन है, carcinoma is a cancer that form in epithelial tissue. अगर अगर हमें कैंसर होता है किसी भी एपिथेलियल टिश्यूज़ का, किसी भी एपिथेलियल सेल्स का, मतलब कि जो कैंसर है, जो एबनॉर्मल ग्रोथ हो रही है वो किसकी हो रही है, किसी एपिथेलियल सेल्स की हो रही है। तो इस तरह के कैंसर को हम क्या कहेंगे, कार्सिनोमा, जिसमें एपिथेलियम सेल इन्वॉल्व है, जिसमें जो मल्टीप्लिकेशन है, जो ग्रोथ है, अनकंट्रोल्ड डिवाइडेशन है, ये किसका हो रहा है, हमारे एपिथेलियम टिश्यूज़ का हो रहा है, उसे हम कहते हैं कार्सिनो, कार्सिनोमा। और बहुत सारे ऑर्गन्स में हमारे एपिथेलियल टिश्यूज़ पाए जाते हैं, जैसे breast cancer, kidney cancer, liver cancer, lung cancer, pancreas cancer and prostate cancer. इन सारे हमारे बॉडी ऑर्गन्स में एपिथेलियल सेल पाए जाते हैं और इसमें क्या होता है, एपिथेलियल सेल ही हमारी अनकंट्रोल तरीके से ग्रोथ करना शुरू कर देती है। तो ये किस में आता है, हमारा कार्सिनोमा कैंसर में आता है। सेकेंड हमारा है सार्कोमा है। These originated in connective tissues developing in areas such as the bone, fat and cartilage. Sarcoma cancer एक ऐसा कैंसर है जो हमारी कनेक्टिव टिश्यू से जनरेट होती है, ऐसी सेल जो हमारी कनेक्टिव टिश्यू में रहती हैं, उनमें अगर जो है अनकंट्रोल्ड डेवलपमेंट होने लगता है तो उसे हम कहते हैं सार्कोमा। जैसे कौन कौन सी सेल, कौन कौन सी जगह है हमारी, बोन है, फैट है और कार्टिलेज है। इसमें कौन सा कैंसर आता है? जैसे बोन कैंसर। अगर किसी को बोन कैंसर होता है तो वो कौन सी कैटेगरी में आएगा? सेकंड कैटेगरी में आएगा। और सेकंड कैटेगरी हमारा कौन सा है? Sarcoma cancer. थर्ड हमारा है lymphoma. Lymphoma is cancer that start in the lymphocyte white blood cells in the lymphatic system. Lymphatic system क्या होते हैं? हमारी इम्यून सिस्टम की बात हो रही है, जहाँ पे हमारी टी सेल और बी सेल्स की बात हो रही है। अगर उनमें कैंसर शुरू हो जाता है, हमारी ब्लड्स में कैंसर शुरू हो जाता है, ठीक है, तो हम उसे कहते हैं लिम्फोमा कैंसर। जैसे ब्लड कैंसर, ब्लड कैंसर किसकी कैटेगरी के अंदर आता है? तो लिम्फोमा कैटेगरी के अंदर आता है। एटियोलॉजी देख लेते हैं, किस कारणवश हमारा ये कैंसर होता है। The main cause of cancer is mutation और changes to the DNA in your cell. Genetic mutation can be inherited. जो हमारा मेन कॉज होता है कैंसर का, इसमें क्या होता है, जो हमारी डीएनए होती है, जो हमारी सेल्स की डीएनए होती हैं, इनमें कोई म्यूटेशन हो जाता है, इनमें कोई चेंजेस हो जाता है, तो वो सेल हमारी क्या हो जाती है, ख़राब हो जाती हैं। और उन्हीं ख़राब सेल क्या करती हैं, सेल क्या करती हैं, अनकंट्रोल तरीके से ग्रोथ शुरू कर देती है। Genetic mutation can be inherited. अगर हमारे जेनेटिक मटेरियल में कोई म्यूटेशन आता है तो ये क्या हो सकता है, इनहेरिटेड हो सकता है, मतलब माँ बाप से बच्चों में आने वाला कैंसर हो सकता है, ठीक है। External causes called carcinogens can be include. External causes क्या है, जिसे हम कार्सिनोजेंस कहते हैं, वो कौन कौन से हो सकते हैं? Physical carcinogens like radiation and ultraviolet light. अगर बहुत ज़्यादा जो है रेडिएशन पड़ता है, बहुत ज़्यादा यूवी लाइट किसी पेशेंट पे पड़, किसी भी इंसान पे पड़ती है, तो it could be possible कि वो कैंसर की चपेट में आ जाए। दूसरा हमारा chemical carcinogen like cigarette, smoke, alcohol, air pollution and contaminated food and water. Chemical carcinogens होते हैं जो हमारे सिगरेट में पाए जाते हैं, स्मोक में पाए जाते हैं। अगर कोई सॉरी सिगरेट पीता है, कोई स्मोक करता है, डिफरेंट डिफरेंट तरह के स्मोक होते हैं, लाइक कोई सिगरेट, कोई बीड़ी, गांजा, जो भी नशे की चीज़ें होती हैं। कोई बहुत ज़्यादा ड्रिंक करता है। एयर पोल्यूशन में भी है, अगर कोई इंडस्ट्रियल एरिया के पास का जो एयर होता है वो बहुत ही ज़्यादा उसमें क्या होता है, केमिकल्स होते हैं, तो अगर कोई सांस लेता है तो वो केमिकल्स सांस के थ्रू क्या होते हैं, अंदर चले जाते हैं। And contaminated food and water भी कहीं ना कहीं हमारे कैंसर के लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं। इससे क्या होगा, एक सीवियर हमें इन्फेक्शन हो जाएगा, जिससे क्या होगा, एक सीवियर इन्फेक्शन हो जाएगा जिससे क्या होगा, वो कैंसर का रूप ले सकता है। तो biological carcinogen like like virus, bacteria and parasites, ये भी रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं हमारे कैंसर के लिए। तो ये रही हमारी डिफिनीशन ऑफ कैंसर, कैंसर क्या होता है और क्या उसके क्लासिफिकेशन है और क्या इटियोलॉजी है, क्या कॉजेज़ होते हैं कैंसर के, ये हमने पढ़ा। आगे हमें पढ़ना है pathogenesis ऑफ कैंसर। उससे पहले हम समझते हैं कि कैंसर होता क्या है। Pathogenesis ऑफ कैंसर हम लोग डिस्कस करते हैं। इसके लिए हमें समझना पड़ेगा कि सेल डिवीज़न क्या होता है, क्योंकि हमें पता है कैंसर कौन सा डिजीज़ है, ऐसा डिजीज़ है जिसमें अनकंट्रोल सेल डिवीज़न शुरू हो जाता है। तो उसके लिए हमें सेल डिवीज़न को समझना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं। हमारी ये जो सेल है ये आ गई, इसमें क्या हो गया, हमारे जो हैं इसमें क्या है, हमारे क्रोमेटिन है, हमारे क्रोमेटिन है, इसके अंदर हमारे डुप्लीकेट ऑर्गेनल्स हैं, जैसे कि हमारे माइटोकॉन्ड्रिया हैं, हमारे क्रोमोसोम सॉरी हमारे गोल्जी बॉडी हैं, ई आर हैं, ये सारे डुप्लीकेट हमारे ऑर्गेनल्स रहेंगे और इसके अंदर हमारा क्रोमेटिन होगा। क्रोमेटिन क्या होता है भाई, क्रोमेटिन क्या होता है? तो क्रोमेटिन क्या होता है, ये मिक्सचर होता है डीएनए और प्रोटीन का, जो हमारा क्रोमोसोम्स बनाता है, है ना। हमें पता है क्रोमोसोम्स क्या होता है, ये एक डीएनए की एक लॉन्ग चेन होती है, है ना। ओके, तो ये क्या होता है, एक पहले डी ये क्या बनता है, क्रोमा क्रोमेटिन बनता है। ओके, यहाँ पे डीएनए बन गया, यहाँ पे क्या हुआ, हमारा क्रोमेटिन बन गया, लिख दें यहाँ पे क्रोमेटिन है, प्लस हमारा क्या है, ऑर्गेनल्स हैं, यहाँ पे क्या है, ऑर्गेनल्स, ऑर्गेनल्स हैं हमारे। ओके, तो सबसे पहला जो हमारा फेज़ यहाँ पे आएगा, सबसे पहला फेज़ जो हमारा आएगा उसे हम कहते हैं प्रोफेज़। प्रोफेज़ हमारा सबसे पहले शुरू होगा और प्रोफेज़ में हमारा क्या होगा कि ये जो हमारी सेल है इसके अंदर ये, ये पहली बात तो ये जो इन्वेलप है, न्यूक्लियस इन्वेलप है, ये रिमूव हो जाएगा और हमारा क्या होगा, क्रोमोसोम्स तैयार हो जाएंगे विथ ऑर्गेनल्स। ऑर्गेनल्स भी इसमें रहेंगे और क्रोमोसोम्स भी रहेंगे। उसके बाद क्या होगा, कि इसमें क्या होगा, हमारे सेंट्रियोल्स फॉर्म कर जाएँगे। इसमें क्या होगा, हमारे सेंट्रियोल्स फॉर्म कर जाते हैं। सेंट्रियोल्स क्या होते हैं, सेंट्रियोल्स का काम होता है स्पेंडल फाइबर बनाना। ये जो हमारे क्रोमोसोम्स होते हैं, क्रोमोसोम्स के सेंटर में हमारा होता है सेंट्रोमियर्स। क्रोमोसोम्स हम दिखाते हैं जूम करके, कुछ इस तरह से होता है, ठीक है, ये कुछ इस तरह से होता है हमारा क्रोमोसोम्स, ठीक है। और इसके बीच में जो होता है यहाँ पे हमारा होता है सेंट्रोमियर्स, सेंट्रोमियर्स होते हैं। तो ये क्या है, टू से ये जो क्रोमोसोम्स है हमारा, ये क्या है, दो सेट ऑफ क्रोमेटिड्स हैं। ये क्या है, दो सेट ऑफ क्रोमेटिड्स, एक ये हो गया और एक ये हो गया। तो इन दोनों को होल्ड करने का काम कौन करता है, हमारे सेंट्रोमियर्स करते हैं। और ये बीच में होते हैं जो दोनों को ज्वाइंट किए रहते हैं, तो इसे हम क्या कहते हैं, सेंट्रोमियर कहते हैं, ठीक है। तो हमारे क्रोमोसोम्स ऐसे होते हैं, ओके। तो हमने देखा कि प्रोफेज में क्या हो रहा है, सबसे पहले तो ये जो न्यूक्लियस इन्वेलप है ये रिमूव हो जाता है। जो क्रोमेटिन थी ये हमारी अब कंडेंस्ड हो गई, कंडेंस्ड हो गई किसमें, क्रोमोसोम में बन गई, क्रोमोसोम फॉर्म कर ली। और इसमें ही इसी फेज में हमारे जो हैं ये जो हैं सेंट्रियोल्स जो हैं ये बन जाते हैं। दूसरा हमारा फेज़ आता है जिसे हम कहते हैं मेटाफेज। मेटाफेज में क्या होता है कि हमारे जो इस ये जो क्रोमेटिड्स हैं, सॉरी ये जो हमारे सेंट्रियोल्स हैं, ये जो हमारे सेंट्रियोल्स हैं ये क्या करेंगे, स्पेंडल फाइबर्स बनाएँगे। ये क्या करेंगे, स्पेंडल फाइबर्स बनाएँगे। ये हैं स्पेंडल फाइबर्स बनाएँगे, इसे हम क्या कहते हैं, स्पेंडल फाइबर्स। नेक्स्ट हमारा आता है एनाफेज। क्या होगा कि हमारे ये जो स्पेंडल फाइबर्स हैं ये क्या करेंगे कि ये हमारा ये क्रोमोसोम्स कैसे है, एक ऐसा है और दूसरा कैसा है, एक ऐसा है और एक ऐसा है, और बीच को जोड़ा किसने, सेंट्रोमियर्स ने जोड़ रखा है। तो जो स्पेंडल फाइबर्स बने हैं ये ऊपर के पार्ट को खींचेंगे और जो नीचे वाला स्पेंडल फाइबर है वो नीचे को के पार्ट को खींचेंगे और दोनों के को क्या करेंगे, अलग कर दे। तो जो ठीक है, तो स्पेंडल फाइबर्स क्या करेंगे, इनको ये छोटे हो जाएँगे और इनको क्या करेंगे, अपनी तरफ खींचेंगे। तो आधा पार्ट इनके पास रह जाएगा और आधा पार्ट नीचे वाले के पास हो जाएगा। एनाफेज में हमारे क्या होता है, ये जो हमारे क्रोमोसोम्स थे वो क्या हो गए, ब्रेक हो गए, आधा इनके पास चले गए, आधा इनके पास चले आए। नेक्स्ट हमारा आता है नेक्स्ट हमारा आता है टीलोफेज। टीलोफेज में क्या होता है कि इसमें न्यूक्लियर इन्वेलप फॉर्म हो जाएंगे। इसमें क्या होंगे, न्यूक्लियर इन्वेलप फॉर्म हो जाएंगे। टीलोफेज में क्या होता है, हमारे न्यूक्लियर इन्वेलप ऐसे फॉर्म हो जाएंगे और हमारा जो ये क्रोमोसोम्स अलग-अलग हुआ है ये इसी में पैक हो जाएगा। ओके, जो हमारा नेक्स्ट फेज आता है इसे हम क्या कहते हैं, साइटोकाइनेसिस। ठीक है, इस फेज में क्या होता है कि हमारे ये जो न्यूक्लियस हैं ये क्या होंगे, थोड़े से बीच में सिकुड़ जाएंगे कुछ इस तरह से। ओके, ये हो गए। उसके बाद क्या होगा, सिकुड़ने के बाद ये क्या करेंगे, डबल सेल में ब्रेक हो जाएंगे, डबल सेल में ब्रेक हो जाएंगे with their genetic material, with their genetic material. तो इस तरह से क्या हो गया, एक सेल से हमारी दो सेल बन जाएगी और फिर इसका वापस से क्या हो जाएगा, ये शुरू हो जाएंगी, या तो जी नॉट में जाएंगी या तो किस में जाएंगी, जी वन में हो जाएंगी। तो ये हमारी रही सेल डिवीजन की प्रोसेस। एक बार हम क्विक रिवाइज करते हैं कि हमारी एक नॉर्मल सेल होती है जो हमारी या तो जी वन के फेज़ में जाएगी या तो जी नॉट के फेज़ में जाएगी। जी नॉट के फेज़ में जो सेल जाती है वो सेल होती है हमारी न्यूरॉन्स होती हैं, ठीक है। जी वन के जिनका डेवलपमेंट नहीं होता है, जो डिवाइड नहीं करती हैं, एक सेल से दो सेल नहीं बनती है, ठीक है। जी वन के फेज़ में जाए, जो जाएंगी वो सोमैटिक सेल होती हैं जो एक से दो बनती है, और यहाँ पे हम सोमैटिक सेल की ही बात करते हैं, ठीक है। तो क्या होता है, जितनी भी हमारी ऑर्गेनल्स होते हैं न्यूक्लियस में वो डुप्लीकेट हो जाएंगे, जैसे कि हमारा mitochondria, ribosomes, E R, Golgi body, ये सारी हमारी दो में कन्वर्ट हो जाएंगी। फिर ये एस फेज़ में जाएगी, एस फेज़ में हमारी डीएनए का रेप्लिकेशन होगा। रेप्लिकेशन का मतलब होता है डीएनए एक से दो बनना है, डीएनए की कॉपी बनना, ठीक है। तो क्या हो रहा है, डीएनए का रेप्लिकेशन कैसे हो रहा है, ये हमारे दो हेलिकल्स डीएनए होते हैं जो ओपन होंगे, अनबाइंड होंगे, ठीक है। ये दोनों ओपन हो जाएंगे, इनको अनबाइंड करने के लिए जो एंजाइम रिस्पॉन्सिबल होता है that is helicase enzyme होता है। ये अनबाइंड होंगे, अनबाइंड के बाद इसमें पॉलीमराइजेशन होता है, ठीक है। बेस पेयरिंग होती है, बेस पेयरिंग हमारी प्यूरिन और पिरामिडीन होती है, जिसमें एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन और थाइमिडीन बॉन्डिंग होती है। तो एडेनिन के साथ थाइमिन की बॉन्डिंग होगी, गुआनिन के साथ साइटोसिन की बॉन्डिंग होगी। इधर क्या करेगा, डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम जो होता है ये क्या करेगा, हेल्प करेगा कि एक पेरेंट स्टैंड से, एक पेरेंट सेल से हमारी दूसरी डॉटर सेल बनाने में हेल्प करेगा। तो इस तरह से क्या हो गया, एक डीएनए से दो डीएनए हमारी बन जाती हैं। ओके, ऊपर के जो बचे हुए डीएनए है उसमें क्या होगी, सुपर कॉइलिंग हो जाएगी, वो क्या हो जाएगी, थोड़ा सिकुड़ जाएगा, जो हमारे डीएनए के लिए हार्मफुल होगा। तो उसको रिड्यूस करने के लिए, उसे, उस सुपर कॉइलिंग को हटाने के लिए हमारा जो एक एंजाइम है टोपी आइसोमेरेज एंजाइम, ये क्या करेगा, हेल्प करेगा और इसको क्या करेगा, सुपर कॉइलिंग नहीं होने देगा, ठीक है। उसके बाद हमारा जो सेल है जी टू फेज़ में जाएगा, जहाँ पे वो सारे एंजाइम सिंथेसिस होंगे जो भी सेल डिवीज़न के समय चाहिए होते हैं। उसके बाद हमारा जो सेल होता है वो माइटोसिस के प्रोसेस में चला जाता है। तो माइटोसिस की प्रोसेस हम यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहे हैं कि हमारा नॉर्मल सेल है, इसमें क्या होता है, क्रोमेटिन होता है और इसके साथ ऑर्गेनल्स होते हैं। पहला फेज़ आता है हमारा प्रो फेज़ आता है, जिसमें हमारा जो क्रोमेटिन है वो कंडेंस होकर क्रोमोजोम्स में बदल जाता है और यहाँ पे जो होता है सेंट्रियोल्स जो होते हैं ये फॉर्म करने लगते हैं। हाँ, सेंट्रियोल्स फॉर्म करने लगते हैं। मेटाफेज में क्या होता है, ये जो सेंट्रियोल्स होते हैं, ये क्या है, सेंट्रियोल्स। मेटाफेज में क्या होता है, जो सेंट्रियोल्स होते हैं ये स्पेंडल फाइबर बना लेते हैं और क्रोमोसोम्स को क्या करते हैं, अच्छे से पकड़ लेते हैं। एनाफेज में क्या होता है, एनाफेज में क्या होता है कि जो हमारे क्रोमोसोम्स हैं जो किससे के बने होते हैं, हमारे दो क्रोमेटिड्स के बने होते हैं। तो क्या कहते हैं, स्पेंडल फाइबर एक क्रोमेटिड को अपने ऊपर वाला स्पेंडल फाइबर एक क्रोमेटिड को लेके ले लेता है और नीचे वाला स्पेंडल फाइबर दूसरे क्रोमेटिड को ले लेता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, स्पेंडल फाइबर जो हमारा होता है वो डिज़ोल्व होता है, हो जाता है, उसका काम ख़त्म हो जाता है। नेक्स्ट हमारा आता है क्या, टेल टीलोफेज आता है, जिसमें क्या होता है, हमारे दो आ, हमारे दो न्यूक्लियर इन्वेलप फॉर्म कर जाते हैं, जिसमें हमारा ये जो जेनेटिक मटेरियल है ये क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। साइटो नेक्स्ट हमारा आता है साइटोकाइने काइनेसिस फेज आता है, जिसमें हमारा जो ये सेल होता है ये बीच से क्या होता है, थोड़ा सा थोड़ा सा क्या हो जाता है, दब जाता है और फिर ये क्या करता है, दो सेल को फॉर्म कर लेता है। तो इस तरह से हमारी सेल डिवीज़न हो गई। तो क्या होता है, जब भी कैंसर होता है तो यही जो सेल डिवीज़न होती है ये अनकंट्रोल सेल डिवीज़न हो जाती है। जब भी डीएनए का रेप्लिकेशन होता है तो यहाँ पे कोई म्यूटेशंस हो जाती है, तो जो हमारी नॉर्मल डीएनए थी ये वो डीएनए ना होके दूसरी डीएनए बन जाती हैं, ठीक है, दूसरे नेचर की डीएनए बन जाती है और ये आगे की स्टेप्स में फॉरवर्ड हो जाती हैं, जिससे जो हमारा सेल होगा वो कैसी होगी, एबनॉर्मल सेल होंगी, ठीक है। तो वही एबनॉर्मल सेल इस प्रोसेस को बहुत ही जल्दी शुरू करती हैं और यही प्रोसेस वो करने से क्या होता है, वो बहुत ही फास्ट कर देती है सेल डिवीज़न के प्रोसेस को। और क्या होता है, uncontrol cell growth cell division शुरू हो जाता है। ये जो हमारी सेल डिवीज़न हो रही है G naught, G one, S phase, G two, M phase, prophase, metaphase, anaphase, telophase, ये सारी हमारे चेक पॉइंट्स होते हैं। तो जब भी हम नॉर्मल सेल के सेल डिवीज़न की बात करते हैं तो अगर कोई सेल है जिसका जीवन में कोई सेल आया और उस सेल में कोई प्रॉब्लम पाई गई तो वो सेल क्या होगी, वहीं पे डिस्ट्रॉय हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, वो सेल आगे वाले स्टेप में नहीं बढ़ेगी। और बाय the way चलो आगे वाले स्टेप में बढ़ गई तो यहाँ पे उसकी चेकिंग होगी और क्या होगा, उसको यहाँ पे स्टॉप कर दिया जाएगा। चलो मान लिया कि इस सेल में भी नहीं रुक पाई, वो आगे वाली सेल पे पहुँच गई, तो यहाँ पे उसकी चेकिंग होगी और यहाँ पे अब उसे रोक दिया जाएगा। इस तरह क्या हो गया, हर स्टेप पे चेकिंग होती है हमारे सेल की। लेकिन कैंसर के सेल में क्या हो जाता है, कैंसर के केस में क्या हो जाती है, ये जो चेक पॉइंट है ये डिज़ोल्व हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, तो हमारी सेल की चेकिंग ही नहीं होती है। वो जैसे भी होते हैं वो क्या करते हैं, सेल डिवाइड करना अपने आप को शुरू कर देते हैं। इसी से क्या हो जाता है, कैंसर कॉज करने लगता है। तो जब भी हम कोई कैंसर की दवा देते हैं तो वो काम करता है, हमारे डीएनए रेप्लिकेशन वाले स्टेप पे काम करता है, इसको स्टॉप करता है। अब इसके अंदर जाते हैं तो ये या तो हेलिकेज एंजाइम पे वर्क करता है या डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम पे वर्क करता है या टू टोपी आइसोमेरेज एंजाइम पे कर वर्क करता है या एंजाइम की सिंथेसिस पे वर्क करता है या प्रोफेज पे वर्क करता है। और वर्क करके वो क्या करता है, हमारे कैंसर के प्रोसेस को रोकने की कोशिश करता है। तो इसी को जिसको हम समझाए हैं अभी सेल डिवीज़न में, इसी को हम क्या करेंगे, जो मैंने लिखा है नॉर्मल pathogenesis वो देख लेते हैं। आप इसको एग्ज़ाम में बना भी सकते हैं। pathogenesis लिखने के बाद आप सेल डिवीज़न की ये प्रोसेस आप एग्ज़ाम में दिखा सकते हैं। अगर 10 नंबर का क्वेश्चन आता है और आपको लगता है कि कंटेंट कम है तो आप ये प्रोसेस ज़रूर दिखा दें। Okay, Pathogenesis of cancer, abnormal cell division. Normal cell in your body grow and divide as cell become damaged or die off. New cell take their place. Normal cell हमारी बॉडी में ग्रो करते हैं और डिवाइड करते हैं। जैसे ही कोई सेल डैमेज हो जाती है या कोई कि, किसी सेल की डेथ हो जाती है तो नई सेल आती है और इसकी जगह ले लेती है। यही हमारे सेल डिवीजन का प्रोसेस है जो अभी हमने डिस्कस किया है। Cancer disturbs this process and causes cell to grow abnormally. It causes by change, changes or mutation in the cells DNA. Cancer क्या करता है, जो हमारी सेल डिवीजन की प्रोसेस थी जो अभी हमने समझाया है, इस प्रोसेस को, इस प्रोसेस को क्या करता है कैंसर डिस्टर्ब कर देता है और म्यूटेशन किस में कर देता है, हमारे डीएनए में म्यूटेशन कर देता है, डीएनए सेल के डीएनए में म्यूटेशन कर देता है। और जिससे क्या होता है, हमारी जो सेल है वो एबनॉर्मल तरीके से ग्रो करना शुरू कर देती है। The DNA in each cell has in instruction that tell the cell what to do and how to grow and divide. जो हमारा डीएनए होता है ये हमारे सारे सेल्स को इंस्ट्रक्शन देता है कि कैसे और कहाँ कब कैसे करना है, कैसे ग्रो होना है और कैसे डिवाइड होना है। Mutation occurs, occurs frequently in DNA. अचानक से डीएनए में क्या हो जाता है, म्यूटेशन हो जाता है। But usually cell correct these mistake. लेकिन क्या होता है, जब भी हमारे डीएनए में म्यूटेशन होता है तो हमारी जो सेल होती हैं ये क्या करती हैं, ऑटोमेटिक इसको करेक्ट करती हैं। When a mistake is not correct, जब यही मिस्टेक सही नहीं होता है तो a cell can become cancerous. तो इस सेल क्या हो जाती हैं, कैंसरस हो जाती है। अगर ये मिस्टेक सही नहीं होता है, हमारी सेल इसको करेक्ट नहीं कर पाती हैं, तो हमारी जो सेल होती हैं ये कैसी हो जाती है, कैंसरस हो जाती हैं। Mutation can causes cell that should be replaced to survive instead of die and new cell to form which they are not needed. The extra cell can divide uncontrollably, causing tumors to form. Mutation, जब भी किसी सेल में म्यूटेशन होता है तो वो सेल क्या हो जाती है, डाई हो जाती है, उसे वहाँ से हटा दिया जाता है। लेकिन अगर वो सेल डाई होने की जगह पे क्या हो जाती है, सर्वाइव हो जाती है, ठीक है, तो क्या करती है, एक नया सेल फॉर्म करती है जिसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं रहती। क्यों? क्योंकि उस सेल में क्या है, म्यूटेशन हुआ रहता है। तो these extra cell can divide uncontrollably causing tumours to form. यही सेल क्या करती हैं, डिवाइड होती हैं और ट्यूमर्स फॉर्म करती हैं। क्या करती हैं, ये डाई नहीं होती हैं, ठीक है। जिन, जिन सेल में हमारे म्यूटेशन हो गया, ये डाई अगर नहीं हो, होती हैं, ये करने लगती हैं, डिवाइड होना शुरू कर देती हैं, तो ये क्या हो जाएंगी, एक जगह पे एक्यूमुलेट हो जाएंगी, एक जगह पे क्या हो जाएंगी, एक्यूमुलेट हो जाएंगी और क्या करेंगी, एक ट्यूमर का फॉर्म कर लेंगी। क्या बन-, बना लेंगी, एक ट्यूमर बना लेंगे। सारे ट्यूमर कैंसरस नहीं होते हैं, लेकिन अगर बहुत टाइम तक किसी भी बॉडी पार्ट में ट्यूमर बना हुआ है तो वो धीरे-धीरे क्या होगा, फटना शुरू कर देता है और फिर वो कैंसर कॉज करता है। तो ये हमारी रही एक नॉर्मल सी pathogenesis ऑफ, अ, कैंसर। इतना इनफ है। इसके साथ साथ आपको जो मैंने समझाया है वो फिगर आप बना देंगे। कोई भी किसी भी शॉर्ट pathogenesis के पीछे नहीं पड़ेगा। आप इसे बार-बार देखेंगे, सुनेंगे, दो चार बार लिखेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल है और ये आपको याद हो जाएगा। ओके, तो this is all about the cancer. इसके क्वेश्चंस हम देख लें तो क्वेश्चंस इसके बहुत आए हैं, इसके बहुत आए हैं प्रीवियस ईयर में 2017-18 में दो नंबर का क्वेश्चन कैंसर पे आया है, जिसमें लिखा है enlist the types of cancer, जो हमने अभी डिस्कस किया है, तीन तरह के होते हैं। आप उन्हीं तीन तरह को यहाँ पे डिस्कस कर दें और कुछ भी डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। 18-19 में सात नंबर का आया है, जिसमें पैथोफिजियोलॉजी ऑफ कैंसर और डिफाइन कैंसर के बारे में पूछा है, ठीक है, तो इसमें आप सब कुछ लिख सकते हैं। फिर 2019-20 में आया है, सात नंबर में आया है, describe the pathway of development of cancer, describe the pathway of development of cancer. यहाँ पे क्या होता है, आप ये क्या होगा, जो ये पाथवे हमने बनाया है, ठीक है, ये जो पाथवे बनाया है इसको दिखाने के साथ साथ आप क्या करेंगे, इस pathogenesis को लिखेंगे और ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा 2021-22 में 10 नंबर का आया है पैथोफिजियोलॉजी ऑफ कैंसर, इसमें आप सारा कुछ लिख सकते हैं, ये पूरा कंटेंट लिखना पड़ेगा और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, I hope इस बार ज़रूर आएगा ये क्वेश्चन, इसलिए आप लोग इसे अच्छे से तैयार करिए। चलिए, थैंक यू सो मच।